थ्री कितने एडजस्टमेंट डन हो चुका है सर? 23 एडजस्टमेंट कर चुके हैं। इसके आगे का एक एडजस्टमेंट और है जो कि मेनली मुझे करवाना चाहिए, मैं वो करवाने जा रहा हूं। एडजस्टमेंट नंबर 24। पहले मैं सोच रहा हूं कि एडजस्टमेंट करा दूं फिर एक क्वेश्चंस करेंगे। नहीं, पहले क्वेश्चन कर लेते हैं, हटाइए। आप सभी मुझे ये भी बता दीजिएगा क्वेश्चन विजुअल होना चाहिए, फॉर्मेट बना लीजिए फटाफट ताकि हम आगे क्वेश्चन कर पाए। मुझे तो यहाँ स्क्रीन पे विजुअल दिख रहा है, आपको भी विजुअल होना जरूरी है। फटाफट से एक फॉर्मेट बनाइए सभी बच्चे। हाँ जी, बातें नहीं करना आपने, फटाफट एक फॉर्मेट बनाइए। चलिए सर, थोड़ा कंजेस्टेड रहेगा लेकिन डोंट वरी अबाउट इट, सारी चीजें क्लियर दिखेंगी आपको। टॉपिक का नाम दिख नहीं रहा है, नोशनल रेंट कैसे करेंगे नहीं करेंगे फटाफट से देख लेंगे हम। ध्यान दीजिएगा आप। अब सीधा फोकस, सबसे पहले हमें एक एक करके आइटम क्या करना है, यहाँ पे ट्रांसफर करना है। जिन बच्चों की पहली क्लास भी होना तो वो नोटिंग से ज्यादा ध्यान आपको देना है फोकस के, सर कैसे कैसे काम चल रहा है। काम करने का तरीका एक है कि इधर इस पेज पे आपको रखना है profit and loss and trading account और उसके साथ वाले पेज पे रखना है पूरा बैलेंस शीट। फॉर्मेटिंग जो फर्स्ट क्लास के अंदर मैंने करवाया था वही लिखना है, जो कि for the year ending as on at जो भी डेट वगैरह डालना है उसके हिसाब से। मैं एक एक पॉइंट को देखता जाऊंगा और मैं करता जाऊंगा कि क्या आइटम कहाँ जाना चाहिए। सबसे पहला पॉइंट है आपका परचेज एंड सेल्स। तो अब कुछ बच्चे बोल सकते हैं परचेज एंड सेल्स, तो जो डेबिट वाला है वो क्या मानेंगे हम, परचेज, और क्रेडिट वाला सेल्स। लेकिन परचेज से पहले मैं एक फॉर्मेट बना लेता हूं, यानी एक बात लिख लेता हूं, ओपनिंग स्टॉक हमारा होगा ओपनिंग स्टॉक। ये तो हर सवाल में होता ही होता लगभग है, नहीं होगा कोई बात नहीं, लेकिन लिख लेते हैं। टू परचेज, परचेज हमेशा अंदर लिखेंगे, इस पे एडजस्टमेंट रहता है, और सेल्स बाय साइड में आ जाएगा, बाय सेल्स। अगर टू परचेज की बात करें सिक्स नाइनटी नाइन टू हंड्रेड, अगर हम सेल्स की बात करें तो सेवन फोर्टी, ये आ गया। अगली बात करते हैं वेजेस। वेजेस नौ सौ रुपए, इस पे एडजस्टमेंट है इसलिए मैं अंदर लिख रहा हूं। सर आपको कैसे पता चला इस पे एडजस्टमेंट है? मैं पहले एडजस्टमेंट एक बार रीड भी कर देता हूं। कहता है रेंट एंड इंश्योरेंस इंक्लूड, यानी रेंट एंड इंश्योरेंस पे एडजस्टमेंट है सर।
और कहता है तीस सितंबर, देख लेंगे। नेशनल इंश्योरेंस आपका गिवन है, उसके ऊपर भी कुछ एडजस्टमेंट है। आगे कहता है wages are so net after the deducting above the employee, मतलब वेजेस जो है कुछ माइनस प्लस करके बता रहा है। Owing nature employment purpose house building बात कर रहा है। सेल्स के अंदर भी एडजस्टमेंट है, कहता है sales in the trial balance में शो कर रहा है, उसके अंदर कुछ बातें जुड़ी हुई है, जैसे कि आपका मोटा मोटा पढ़ रहा हूं मैं अभी। The manager get commission ten percent net profit after the such commission, manager को कमीशन भी मिलने वाला है यहाँ पे। आगे बात करते हैं डेप्रिसिएशन बिल्डिंग बाय फाइव परसेंट। आज इसी सवाल को करेंगे, इस सवाल के अंदर हम काफी टाइम यूज करेंगे और साथ के साथ एक दो एडजस्टमेंट भी कवर अप हो जाएगा। ठीक है सर, तो ये मोटी मोटी बातें चलेगी बिल्डिंग। अब हम पहले ट्रांसफर कर लेते हैं, उसके बाद धीरे धीरे करते जाएंगे। National insurance, national insurance, national क्या है सर? नेशनल नाम दे दिया सर, कंपनी का नाम है आपका नेशनल इंश्योरेंस, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं टू नेशनल इंश्योरेंस, या सिर्फ आप इंश्योरेंस लिखोगे तब भी चलेगा। और इस पे बहुत सारे एडजस्टमेंट है, दैट्स वाई मैं इसको इनसाइड में लिखूंगा और इनसाइड में अमाउंट जो आ जाएगा आ, कितने रुपए का है हमारा? नहीं नहीं, वो तो कैपिटल है, तीन सौ रुपए का है, तीन सौ एक पॉइंट मैंने छोड़ दिया है। कैपिटल यहां आ जाएगा सर, कैपिटल हमारा है forty eight five hundred, forty eight five hundred, ठीक है। थोड़ा इसका थिकनेस कम कर लेते हैं। इसके बाद सर क्या गिवन है? Carriage inward, carriage inward is four hundred, तो यहां पे आएगा तो वेजेस के बाद जगह छोड़ देते हैं, टू कैरिज कितने रुपए? तीन सौ रुपए, चार सौ है तीन सौ है, अच्छा। अब आउटवर्ड का पांच सौ है ना, तो सर इसका है हमारा चार सौ रुपए और आउटवर्ड भी है तो आउटवर्ड यहां आ जाएगा सर, आउटवर्ड यहां आ जाएगा। थोड़े लाइन छोड़ के लिख देते हैं टू कैरिज आउटवर्ड, कितने रुपए? पांच सौ रुपए सर, पांच सौ रुपए। मैं भी सिर्फ अमाउंट ट्रांसफर कर रहा हूं, जो ट्रेडिंग में जाएगा ट्रेडिंग में लिख रहा है, जो पी एंड एल में जाएगा पी एंड एल में। मेन कहानी तो एडजस्टमेंट में घूम के आएगी, ठीक है ना। इसके बाद अगला देखें तो कैरिज आउटवर्ड भी हो चुका है सर। इसके बाद लाइटिंग है सर, लाइटिंग छह सौ रुपए, हम मैं पी एंड एल में ही डाल देता हूं लाइटिंग, टू लाइटिंग कितने रुपए सर? छह सौ। इसके बाद क्या है हमारा? रेट रेंट एंड इंश्योरेंस, बहुत सारा एडजस्टमेंट है, चार सौ रुपए, तो मैं रेट रेंट एंड इंश्योरेंस इसको मैं रेंट कर देता हूं, ठीक है।
कितने रुपए? चार सौ रुपए इन साइड में लिख दिया। इसके बाद देखा जाए तो स्टॉक, यहाँ पे स्टॉक जो है वो साल का एंडिंग डेट है, तो इसका मतलब क्लोजिंग है ये, तो क्लोजिंग स्टॉक है तो सिर्फ बैलेंस शीट में आएगा आपका। स्टॉक कितने रुपए का है? आपको करवाया था कि क्लोजिंग स्टॉक अगर सर एडजस्टमेंट में होगा तो कहाँ जाएगा, सिर्फ और सिर्फ जाएगा इसमें ट्रायल बैलेंस। एडजस्टमेंट में हुआ तो दोनों जगह जाएगा, लेकिन अगर ट्रायल बैलेंस के अंदर हुआ तो सिर्फ एक जगह जाता है, वो कहाँ जाता है, बैलेंस शीट के एसेट साइड में। कैश इन हैंड भी यहीं आ जाएगा सर। कैश इन हैंड देखा जाए आपके सामने सत्रह सौ पचास रुपए। इसके बाद सर यहाँ पे डिस्काउंट है, डेबिट में भी क्रेडिट में, तो डेबिट वाला डिस्काउंट सर यहाँ जाएगा, टू डिस्काउंट, टू डिस्काउंट कितने रुपए, और क्रेडिट वाला इधर आ जाएगा, बाय डिस्काउंट, बाय डिस्काउंट छह सौ रुपए। इसके बाद डिस्काउंट भी हमने कर लिया, डन। डिस्काउंट के बाद है आपका बिल्डिंग, बिल्डिंग तीस हजार रुपए का है, इस पे एडजस्टमेंट भी है शायद तीस हजार। डेटर और क्रेडिटर, सर डेटर को डेटर की जगह पहुंचा देते हैं, तो डेबिट वाला सर डेटर होगा, दैट इज सिक्स थाउजेंड, और यहां क्रेडिटर होगा कितने रुपए, बीस हजार रुपए। फर्नीचर कहता है आठ हजार है, फर्नीचर कितने का है, आठ हजार। कहता है डिविडेंड तीन सौ, डिविडेंड सर इनकम होता है इसलिए कहां जाएगा, पी एंड एल के क्रेडिट साइड में, डिविडेंड तीन सौ। पहले तो आप मुझे सभी बच्चे जितने बच्चे लाइव हैं वो भी बताएंगे कमेंट में कि जो मैंने आइटम को ट्रांसफर किया है, ट्रांसफर का मतलब जो ट्रेडिंग में जाना था ट्रेडिंग में लिखा, पी एंड एल में जाना था पी एंड एल में लिखा, बैलेंस शीट में जाना था तो भी बैलेंस शीट में लिखा। किसी को इसमें दिक्कत है क्या? ये तो बड़ा बेसिक सा था, सबको समझ में आता है। ग्यारहवीं में अगर नहीं पढ़ा तो बारहवीं में इतना तो हमें पता चल ही जाता है सर ये एसेट्स है तो एसेट्स में जाएगा, ये लाइबिलिटी है तो लाइबिलिटी में भी जाएगा। आगे बात करते हैं अब एडजस्टमेंट का, एक एक करके एडजस्टमेंट हम पढ़ते जाएंगे और उसको हम करते भी जाने वाले हैं। सर एडजस्टमेंट में क्या है देखते जाइए। पहला कहता है rates and insurance include premium तीन सौ रुपए पर एनम अप टू तीस सितंबर दो हजार इक्कीस। तो पहला एडजस्टमेंट है रेट्स का, रेट्स और इंश्योरेंस।
कहता है सर रेट्स और इंश्योरेंस जो है, रेट्स और इंश्योरेंस, देखो ये नेशनल इंश्योरेंस है और ये रेंट रेट्स एंड इंश्योरेंस दोनों अलग अलग चीजें, ध्यान देना। एक है नेशनल इंश्योरेंस सिर्फ इंश्योरेंस, एक रेंट रेट्स एंड इंश्योरेंस है। तो आप मुझे बड़ी सीधी सी बात बताइए, कहता है रेट्स एंड इंश्योरेंस, आप देखिए ना यहाँ पे एक है नेशनल इंश्योरेंस और दूसरा है रेट्स एंड इंश्योरेंस। और हालांकि मैंने यहाँ रेंट लिख के गलती कर दिया, मुझे रेट्स लिखना चाहिए यहाँ पे, ठीक है ना, रेट्स लिख देते हैं। तो कहता है कि जो रेट्स हमारा चार सौ रुपए गिवन था ना, उसके अंदर तीन सौ रुपए वाला वो अमाउंट जुड़ा हुआ है। कहता है रेट्स इंश्योरेंस इंक्लूड प्रीमियम तीन सौ रुपए per annum paid up to तीस सितंबर दो हजार इक्कीस। कहता है ये वाला जो तीन सौ रुपए जुड़ा हुआ है ना, और ये हम पर एनम यानी हम एनुअल कहते हैं कि पर एनम, मतलब कहने का मतलब है सर ये बारह महीने का ही है। आप समझिए बात को, जैसे कि इंश्योरेंस, और आपके सामने मैं ये पूरा एक साल बना देता हूं, ठीक है ना। ये साल मेरा यहां खत्म होगा, इसके बाद एक न्यू ईयर स्टार्ट हो जाएगा सर, इसके बाद न्यू ईयर स्टार्ट हो जाएगा। जब भी ये साल स्टार्ट होगा, whatever name call whatever year, एक चार से स्टार्ट हो जाएगा या एक जनवरी भी हो सकता है। और सर खत्म कब होगा हमारा? इकतीस तीन को। यही कहानी है। जो हम प्रॉफिट एंड लॉस या पी एंड एल बनाते हैं, जो प्रॉफिट एंड लॉस या पी एंड एल बनाते हैं, कोई है क्या? जो प्रॉफिट एंड लॉस और पी एंड एल बनाते हैं, इस profit and loss P and L के अंदर कितने साल का होता है सर? एक साल का। यानी प्रॉफिट एंड लॉस और जो पी एंड एल बनाएंगे वो एक साल का होगा, दैट इज यहां से यहीं तक का होना चाहिए। ऐसा तो नहीं है डेढ़ साल का खर्चा दे दे तो डेढ़ साल का बना देंगे। यानी सर आपका खर्चा हो सकता है बारह महीने का, और ऐसा भी हो सकता है लेस देन ट्वेल्व मंथ का हो, लेकिन ऐसा कभी नहीं होगा कि तेरह महीने का खर्चा दिखा दो। सर बारह महीने का समझ में आता है, लेस देन ट्वेल्व मंथ का क्या हो सकता है? मान लेते हैं कि मैंने एक एम्प्लॉय को इस डेट पे हायर किया, मान लेते हैं एक जनवरी को, नए साल को एक एम्प्लॉय हायर किया, तो भैया उसका सैलरी जो पी एंड एल में आएगा वो मार्च तक का ही आएगा। तो कितने महीने का दिया सैलरी? तीन महीने का। अगर मैं यहां पे एम्प्लॉय को रखता तो कितने महीने का होता? लेकिन मैं एम्प्लॉय को तेरह महीने का तो नहीं कर सकता। इस बात को समझना कि हमारा जो भी पी एंड एल बनेगा सर, वो पी एंड एल ना हमारा हो सकता है पॉसिबिलिटी के बारह महीने का पी एंड एल खर्चा जाए, और ये भी पॉसिबल है कि बारह महीने से कम का जाए, लेकिन बारह महीने से ज्यादा का तो हो नहीं सकता। क्वेश्चन में कहना है सर हमने ना एक यहां पे हमें एक इंश्योरेंस दे रखा है सर चार सौ रुपए का, एक इंश्योरेंस गिवन है कितने का? चार सौ। कहता है सर इस चार सौ में एक ऐसा खर्चा है इंक्लूडेड एक ऐसा खर्चा इंक्लूडेड है, यानी एक ऐसा अमाउंट इंक्लूडेड है दैट इज 300। ये 300 जो है वो बिलोंग्स करता है कहां से कहां तक, डेट देखिएगा एक बार को, डेट ध्यान से देखिए, 31 मार्च 2021 को हमारा साल ही खत्म हो जाता है, लेकिन ये कहां जा रहा है, 30 सितंबर 2000, यानी कहीं ना कहीं साल को क्रॉस करके जा रहा है ये। यानी इसका कहने का मतलब है सर कि हमने जो ये खर्चा किया है ना, ये 30 सितंबर अगर मैं बात करूं, यहां पे 2021 में हमारा साल खत्म है सर, लेकिन ये चला गया कुछ आगे 30 सितंबर, 30 सितंबर 2021, यहां तक पहले बात समझ में आ रही है? यानी बट ऑब्वियस है कि ये जो खर्चा दे रहा है ना, ये हमारे साल से अंदर नहीं है, साल के बाहर भी जा रहा है, क्योंकि हमें खर्चा कहां से कहां तक लेना चाहिए था सर, सिर्फ हमें खर्चा यहां से लेके यहां तक का लेना चाहिए, लेकिन ये खर्चा क्रॉस कर रहा है। अब यहां दो कहानी हो सकती है, या तो ये 300 रुपए जो रिलेट करता है वो यहां से लेके यहां तक करता है, ये कहानी हो सकती है, समझना बात को, वैसे मैं क्वेश्चन पीछे नहीं जा रहा। या तो यहां से यहां तक का आपको एग्जामिनर दे सकता है, यहां से यहां तक अगर एग्जामिनर ने दिया तो आप इस खर्चे को यहां से कट मार दोगे, जितना जितना ये खर्चा बन रहा है ना ये वाला, ये पोर्शन पी एंड एल में उठाकर डाल दोगे। तो सर खर्चा कैसे कट माने, यानी हम ये चेक करेंगे कि ये 300 रुपए कितने महीने में जा रहा है। तो आप देखोगे तो 12 महीने यहां बन रहे हैं और 6 महीने, आप काउंट करो अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर, इसका मतलब सर ये 300 रुपए का जो खर्चा है ना वो 18 महीने का है। 18 महीने से डिवाइड करते ही आपको कितने महीने का खर्चा मिल गया बताइए, एक महीने का। कितने महीने का खर्चा मिला? क्योंकि आपने बोला 300 रुपए सर 18 महीने का है, मैं बोलूं 600 रुपए 2 महीने का, तो एक महीने का बताओ, फट से 2 से डिवाइड करके बता दोगे। ऐसे ये 300 रुपए बोला कितने महीने का है, तो कितने से डिवाइड किया 18 से, तो कितने महीने का रिजल्ट मिला। तो आप क्या चाहते हो पी एंड एल में कितने महीने का डले, 12 महीने। एक तो तरीका ये है सर पी एंड एल में 12 महीने का डाल लेंगे, और 12 से अगर हम इंटू कर दें इसको तो हमारे पास जो भी रिजल्ट निकल के आता है, मैं एक बार रिजल्ट बताता हूँ यहाँ पे क्या आता है निकल के। सर 300 डिवाइडेड बाय 12 इंटू में 3, और सॉरी 275, यही आ रहा है नाउ। 275 रुपए हमारे पी एंड एल में जाना चाहिए। Sir what about extra amount, 275 में 225 आएगा शायद, 300 डिवाइडेड बाय 18, गलत बता दिया, एक मिनट रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, घबराओ मत, 200 रुपए आएगा। हाँ 200 रुपए 12 महीने का। और ये मैं नहीं बता रहा, ये गणित बता रहा है आपका कि भैया ये 300 रुपए 18 महीने का है, तो एक महीने का जो भी निकला व्हाट एवर 12 से मल्टीप्लाई करा, 2 महीने का कितना हो गया, मतलब 12 महीने का कितना हो गया तीन दो सौ। तो सर आप 300 रुपए खर्चा पी एंड एल में नहीं ले जा सकते, इसी साल का ले जा सकते। इसका मतलब जो 100 रुपए का खर्चा आपका बच रहा है वो कौन सा है, वो यहां से यहां तक का है। अगर मैं यहां से यहां तक का खर्चा निकलवाऊं तो एक ये तरीका निकालने का, 1800 इंटू में कितने कर दो, 6, 3 कह दिया मैंने गलती से, 6, ये बनेगा कितना 100। दो तरीके हैं आपको खर्चे को बाइफिकेट करने का, या तो इस 300 में से मुझे 6 महीने का बता दो, तो मैं निकाल लूँगा, या 300 में से 12 महीने का बता दो तो निकाल लूँगा। अगर आप बोलते हो सर 300 में से 6 महीने का 100 है तो मुझे समझ में आ गया 200 में से बाहर वाले का 100 है तो बाकी इधर का होगा, जो कि कितना बनता है हमारा 200। कहानी ये समझ में आ रही है? तो ऐसे सिचुएशन में हम क्या करेंगे, जो हम पी एंड एल अकाउंट बनाते हैं ना, पी एंड एल अकाउंट के अंदर हम क्या करेंगे, सबसे पहले इंश्योरेंस लिखेंगे। इंश्योरेंस 400 रुपए है, 400 में से हमारा 300 की कहानी बोल रहा है गड़बड़ी है, लेकिन 300 में से पूरा 300 गड़बड़ थोड़ी है, 300 में से 100 रुपए का गड़बड़ी है, तो सिर्फ कितना माइनस करेंगे और हमारा ठीक हो जाएगा। पहले कहानी देखो, समझ रहे हो बात को? अगर मैं बात करूँ कि 400 रुपए टोटल खर्चा था, उसमें 300 रुपए ऐसा था जो कि रिलेट कर रहा था बहुत दिनों तक आगे तक का, तो मैंने क्या करा उसमें से वो पॉइंट निकाल के बाहर कर लिया जो कि इस 12 मंथ के अंदर आ ही नहीं रहा, जो कि आपने बोला सर 100 रुपए सिर्फ ऐसा है जो कि नहीं आ रहा। दैट इज आप एडवांस खर्चा करके चल रहे हो, जिसको क्या नाम देते हैं, प्रीपेड, जिसको क्या नाम देते हैं। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, पी एंड एल में 100 रुपए माइनस करेंगे, दूसरा कहाँ चले जाएगा सर, बैलेंस शीट के। एक तो ये प्रॉब्लम है, पहले ये बात समझ में आई आपको कि सर अगर ऐसा हुआ तो ये, लेकिन कई बार एग्जामिनर ना इस 300 के आगे ना एक वर्ड लगा देता है सर। क्या वर्ड लगा देता है, एनुअल, जैसे कि पिछले सवाल में है। अगर कोई वर्ड नहीं लगाया ना, सिर्फ बोलता है 300 रुपए रिलेटेड टू द 30 सितंबर 2022, तो मैं मान लूँगा कि ये 300 रुपए सर ये 18 महीने का है। ये 300 रुपए कितने महीने का है, अगर कुछ ना बोला जाए। लेकिन अगर डेट दे दिया जाए तो हमें डेट के हिसाब से चलना होगा। अगर मैं बात करूँ इसी सवाल के अंदर, मैं जो पीछे मैं लेके चल रहा था, तो सर जो पीछे लेके चल रहा था उसके अंदर क्या डेट गिवन था देख लेते हैं। अगर हम पीछे की बात करें, चलिए आ जाइए पीछे सवाल में देखते हैं। पीछे कहता है, ध्यान से पढ़िए, rates and insurance include premium 300। हाँ भाई, रेट्स एंड इंश्योरेंस में 300 रुपए जुड़ा हुआ है। Per annum paid, per annum paid का मतलब ये एक साल का ही पेड किया गया है, लेकिन ये हो गया 30 सितंबर 21 का। सर इसका मतलब समझ में नहीं आया। कहने का मतलब है सर कि आपको जो मैं ये खर्चा दे रहा हूँ ना, जो आपको ये खर्चा दिया जा रहा है दैट इज आपका इसके अंदर 300 रुपए एक ऐसा खर्चा है जो कि एनुअल है, जो कि एनुअल है। एनुअल का मतलब एक साल का ही है, तो दैट इज एक साल का सर। अगर मैं यहाँ से लेके, अगर मैं यहाँ से लेके यहाँ तक के डेट की बात करूँ तो साल भर का तो हो ही नहीं सकता, 18 महीने हो जाता है। लेकिन जब ये बोल रहा है क्वेश्चन ये साल का है, तो इसका मतलब साल का है तो ये इतनी दूर कैसे जा रहा है, उसे तो यहीं पे रुक जाना चाहिए था, साल का बोल रहा है तो। अब इसमें एक पॉसिबिलिटी बन सकती है, क्या पता आपने इंश्योरेंस यहाँ कराया हो, मान लेते हैं आपने इंश्योरेंस जो करवाया एक अक्टूबर को करवाया हो सपोज, तो एक अक्टूबर को जब इंश्योरेंस करवाओगे तो आप बारह महीने का पेमेंट करोगे। एनुअल का मतलब है बारह महीना, बारह महीने का पेड करोगे तो बारह महीने जब काउंट करोगे तो ये वाला साल तो कवर होगा, इसको आगे निकल जाएगा ये। और समझ रहे हो बात को? तो जब यहाँ पे बोला इसने कि बारह महीने का है, तो ऐसे सिचुएशन में क्या है कि बारह महीने का तो रहेगा और आगे निकल जाएगा। यहाँ पे देखा जाए तो ये अब इंश्योरेंस में से आपको डिटरमाइन करना पड़ेगा कि सर यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से जो टाइम है छह महीने का इसी साल का खर्चा होना चाहिए, और बाकी इस डेट से जैसे क्रॉस कर रहा है जो कि छह महीने बच गए वो कब का खर्चा होना चाहिए, नेक्स्ट ईयर का। तो यहाँ पे प्रीपेड अगर निकाला जाएगा तो मैं क्या करूँगा सर, छह तीन सौ को अब मैं डिवाइड किससे करने वाला हूँ, पिछले वाले एग्जाम्पल में मैंने तीन सौ को किससे डिवाइड किया था, अठारह से, क्योंकि वहाँ पे पता ही नहीं था कि ये एनुअल है या क्या है। जब हमें नहीं पता था कि ये एनुअल है क्या है तो हमने मान लिया था भैया अठारह महीने का है। और इसके लिए ना एग्जाम में नोट देके आने पड़ेंगे आपको स्पेसिफिकली। अगर आपको बता देता है पर्टिकुलर डेट तो दैट मीन सर यहाँ से यहाँ तक का बारह महीने है और आपका इस साल के अंदर कितना आ रहा होगा, छह महीने। या आप इसका निकालोगे कैसे, मार्च के बाद देख लो, मार्च के बाद तक जा रहा है ये, तो मार्च के बाद तक जा रहा है तो दैट इज सर ये एडवांस है। एडवांस कितने महीने, छह महीने, तो इसमें से आप एडवांस निकाल के बाहर कर दो, दैट इज आएगा वन फिफ्टी। यानी डेढ़ सौ रुपए का हिस्सा जो है वो इस साल से रिलेटेड ही नहीं है, वो किस साल से रिलेटेड है, तो इसका मतलब वो क्या हो गया, प्रीपेड हो गया। तो मुझे क्या करना होगा, पी एंड एल बना के, पी एंड एल बनाने के बाद मुझे यहाँ पे जो मुझे इंश्योरेंस दे रखा है सर चार सौ रुपए का, इस चार सौ में से मात्र कितना माइनस करके मैं बाहर कर दूँ, सिर्फ डेढ़ सौ। तो वही चीज मैं करने वाला हूँ यहाँ पे, जो मुझे यहाँ पे इंश्योरेंस दे रखा है ना, इसमें से मैं लेस करूँगा, देखो आपका कितने रुपए, क्योंकि एनुअल वाला पार्ट था तो मैं यहाँ से माइनस करने वाला हूँ, और ये प्रीपेड मैं दिखाने वाला हूँ एसेट्स में। पहले ये बताइए किसी को दिक्कत समझ में आया? मैंने दोनों एस्पेक्ट ले लिया यहाँ पे, एक जो सवाल में कह रखा था वो तो करा हमने, और जो नहीं कह रखा था उसको भी हमने देख लिया कि ऐसा हो सकता है आपके सामने सिचुएशन। किसी को दिक्कत है यहाँ तक बताइए? नहीं, यहाँ तक सबको समझ में आ रहा है बिल्कुल। चलिए एडजस्टमेंट नंबर टू पे चलते हैं। सर एडजस्टमेंट नंबर टू क्या कहता है, नेशनल इंश्योरेंस, यानी सर अब इसकी बात कर रहा है ये, कहता है national insurance balance include employ contribution of 150 also. क्या कहता है, एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन। सबसे पहले ये बात समझना होगा सर ये क्या कहानी है, employ contribution 150 also, wages are show as a net after the deduction of the above employ contribution. पहले समझते हैं ये एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन होता क्या है। आपका बिजनेस लॉ है, देखिए होता क्या है जनरली, देखिए ये हमारा बिजनेस है, ये बिजनेस है, इस बिजनेस को चलाने वाला होगा मालिक, जो इस बिजनेस को चलाएगा वो होगा मालिक। और इस मालिक को हम अगर इंडिविजुअल है तो प्रोप्राइटर बोल देते हैं, इस ऑनर बोल लेते हैं, लेकिन इसे हम एक और बहुत ही नाम देते हैं एम्प्लॉयर। इसको सर हम एम्प्लॉयर भी बोलते हैं, ठीक है ना। अगर एम्प्लॉय बोलेगा तो एम्प्लॉय मालिक बोल ले या फिर एम्प्लॉयर बोल ले, हिंदी का शब्द है मालिक, और थोड़ा सा अगर हम टेक्निकल शब्द में चले जाएं तो एम्प्लॉयर। अब इसके अंदर बहुत सारे, इसके पास बहुत सारे लोग बाग काम करते होंगे इसके अंडर में या इसके साथ। मान लेते हैं यहां पे काम करता है ये एक्स काम कर रहा है, वाई काम कर रहा है, जेड काम कर रहा है। तो ये जितने भी पॉइंट है, इधर ध्यान दीजिए आप, जितने भी पॉइंट है इन सभी को बोलेंगे हिंदी शब्द में नौकर। अच्छा नहीं लगता तो थोड़ा स्टैंडर्ड वर्ड दे देते हैं एम्प्लॉई। क्या नाम दे दिया? एम्प्लॉय, ठीक है ना। एक एम्प्लॉयर एक एम्प्लॉय, ठीक है ना सर। एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय यानी बिजनेस के अंदर एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय होता है। ये एम्प्लॉय ना बिजनेस के लिए इतना डेडिकेटेड होता है कि अपने स्टार्टिंग से लेके, यानी सर अपने जवानी से लेके बुढ़ापे तक का सारा एनर्जी इसी के लिए काम करता है। 25 साल की उम्र में नौकरी करता है, मान लेते हैं एक बार को, पहले भी से भी कर सकता है, और 60 साल तक इसी के पास काम करेगा। इसने, इसका मतलब सर इसका सारा मेहनत, सारी चीजें जो है इस एम्प्लॉय ने बेनिफिट, एम्प्लॉयर ने बेनिफिट उठाया। अब एम्प्लॉयर क्या करे कि भैया तू 60 साल का हो गया, अब यहां से निकल चल, तेरा कोई काम नहीं है। तो 60 साल के बाद इसके हालात वो हो जाएगा जिससे कि ना तो ये काम कर सकता है, ना तो कुछ कर सकता है ये। ऐसा भी नहीं है कि भैया इतनी ज्यादा ताकत बची इसके पास कि कोई ऐसा काम कर ले हार्ड वर्किंग वाला। इसने तो इसको निकाल दिया। गवर्नमेंट इसी चीज के लिए बनाती है हमारा लेबर लॉ एक्ट। क्या बनाती है? लेबर लॉ। यानी सर लेबर को मानते हैं ये एम्प्लॉय है, मानते हैं ये नौकर है, लेकिन मालिक आप इसको नौकर मानिए, एम्प्लॉय मानिए, लेकिन इसका आपको अगर काम कर रहा है आपके पास तो अभी से लेके बुढ़ापे तक का आपको इसका इंतजाम करना पड़ेगा, और बुढ़ापा छोड़ो मरने तक का आपको देखना पड़ेगा। लेबर लॉ ये कहते हैं।
लेबर लॉ उसी में से एक पॉइंट आता है पीएफ, प्रोविडेंट फंड, उसी में से पॉइंट आता है क्या, जिसको बोलते हैं ईपीएफ, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड। चाहे एम्प्लॉय सरकारी हो चाहे एम्प्लॉय प्राइवेट हो, ये सबके ऊपर अप्लाई कर रखा है। गवर्नमेंट कहता है भाई जो एम्प्लॉय है अपने कम एज के अंदर अपने फ्यूचर की चिंता नहीं करता, कम एज में फ्यूचर की चिंता नहीं करता है, वो सोचता है देख लेंगे ना, हो जाएगा ना, कर लेंगे ना। और जब बुढ़ापा आता है तो उस टाइम पे इसके पास कोई ऑप्शन बचता नहीं है। तो ऐसे सिचुएशन में गवर्नमेंट ने इंस्ट्रक्शन दिया है किसको, एम्प्लॉयर। बोला देख एम्प्लॉयर, तेरे पास एक्स एम्प्लॉय काम करता है क्या? उसने बोला सर एक्स नहीं, ढेरों सारे एम्प्लॉय मेरे पास काम करते हैं। बोलते हैं बात, जिस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर 20 से ज्यादा एम्प्लॉय काम करते हैं उसको वेजेस एक्ट अप्लाई होता है, आपका ईएसआई एक्ट होता है, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड एक्ट होता है, उसके ऊपर अप्लाई होता है। इसके पास बोला भैया तेरे पास एक्स काम कर रहा है, छोटे मोटे दुकान जिसपे एक दो एम्प्लॉय है उस पर अप्लाई नहीं होता, हम मान लेते हैं कि इसके ऊपर बोल रहा है एक्स काम कर रहा है, बोल रहा है हाँ कर रहा है। बोल रहा है इसको कितनी सैलरी देता है? बोला इसको सैलरी जो हम देते हैं ज्यादा तो नहीं दे रहे, हम दस हजार रुपए सैलरी दे रहे हैं। ये किसने पूछा सर? ये गवर्नमेंट ने पूछा। ये किसने पूछा? गवर्नमेंट ने पूछा। किससे पूछा? मालिक से। भाई तेरे पास कोई काम कर रहा है? उसने बोला हाँ एक्स काम कर रहा है और भी बहुत एम्प्लॉय है। बोला एक्स का बता सैलरी क्या है? उसने बोला एक्स का सैलरी जो है वो है दस हजार रुपए। बोला आज के बाद उसे दस हजार मत दियो। मैंने इसे देखा है कि ये कितना खर्चीला है, इसके दस हजार नहीं देने, इसमें से तू दस परसेंट काट ले और इसको कितना देना। अगर वो ज्यादा कुछ बोलता है तो उसका एड्रेस मुझे दे, दे, भेज देना, मेरा एड्रेस दे देना, मेरे से बात कर लेगा कि भैया नो क्यों मिलता है। एम्प्लॉय ने बोला एम्प्लॉयर से, सर आपने तो दस हजार की बात करी थी, आप नौ दे रहे हो। बोला मेरे ऊपर कोई नहीं है, ये गवर्नमेंट की पॉलिसी है, आप गवर्नमेंट से बात करिए जाके। अब ये एम्प्लॉय बोलेगा मैं छोड़ दूंगा, ये काम ही नहीं करूंगा। तो जहां भी जाएगा उसके साथ यही होगा, क्योंकि वेजेस एक्ट जो है वो हर जगह अप्लाई होता है। एम्प्लॉयर ने बोला गवर्नमेंट के पास जाके, सर आपने बोला था काट लिया मैंने पैसे, अब इसका करना क्या, हम, हम रख ले। बोला नहीं, इसे मेरे पास लेके आओ, इसे मैं जमा करूंगा। गवर्नमेंट ने बोला कि भैया इस पैसे को हम जमा करेंगे, इस पैसे को हम जमा करेंगे। तो हजार रुपए जो कि किसके पास पड़ा हुआ है सर, हजार रुपए पड़ा हुआ है मालिक के पास। ये हजार रुपए इसे किसको जाके दे देना चाहिए, ये हजार रुपए तो ये जाके दे देगा गवर्नमेंट को। गवर्नमेंट कहता है सर इस हजार रुपए को जो दिया जा रहा है, इस हजार रुपए को आप मेरे पास दीजिए, मैं ब्याज के साथ मुसीबत के समय पे मैं लौटाऊंगा एक्स को ब्याज के साथ। एम्प्लॉयर ने बोला ठीक है सर, मैं हर, हर साल कर दिया करूंगा, हर महीने हर महीने इसके सैलरी में से काट लूंगा, आपको जमा करा दूंगा। बोला ठीक है, बढ़िया बात है।
एम्प्लॉयर जाने लगा, गवर्नमेंट कहता है एम्प्लॉयर अभी तो सुन, ये तो एम्प्लॉय की बात थी, अब तू हजार रुपए अपने पॉकेट से भी निकाल और ये हजार रुपए भी तू उसकी भलाई के लिए, ये मत सोच के तू पूरे साल उससे काम करा लेगा, पूरी जिंदगी उसकी खराब कर देगा तू काम करवा करवा के। अब हजार रुपए तू अपने पॉकेट से भी डाल, और कहां डालना है सर? गवर्नमेंट के पास। और ये गवर्नमेंट कौन है सर? प्रोविडेंट फंड, जिसको ईपीएफ बोलते हैं, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड। मैं दिल्ली की बात करूं तो दिल्ली के अंदर यहीं पे भी बना हुआ है, वजीरपुर डिपो के अंदर और भी जगह हर स्टेट के अंदर बना हुआ होता है, ईपीएफ बोलते हैं। तो यानी एक एम्प्लॉयर क्या करता है, अपने एम्प्लॉय की सैलरी में से पैसे काट लेता है और वो पैसे काट के कहां जमा करवा देता है? गवर्नमेंट को। सिर्फ वही पैसे जमा नहीं करवाता, उसके साथ और पैसे मिला के जमा करवा देता है किसको? इसे बोलते हैं एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन। जो ये हजार है ना, ये ये जो हजार है, ये रेड कर देता हूं इसको, जो ये हजार है ना रेड वाला, ये किसका है? किसका कंट्रीब्यूशन है? जिसको एम्प्लॉयर ई आर लिख दिया। और ये किसका है? एम्प्लॉय का। अब पी एंड एल बनाते हैं, थोड़ा समझिएगा बातों को। ये बनाया आपके लिए पी एंड एल, ठीक है। अब एम्प्लॉय के पॉकेट में कितना गया? नौ हजार। एम्प्लॉय के पॉकेट में सैलरी के नाम का कितना गया? और एक हजार तो उसी का कटा। तो मैं अगर सैलरी यहां पे दिखाऊं तो सैलरी तो मैं यहां पे दस हजार दिखा दूंगा, बोलूंगा भाई तेरे को तो मैंने दस ही दिए, तेरे पैसे वहां पड़े, जाकर ले लेना अपने पैसे। लेकिन मेरे पॉकेट से भी इसी की वजह से चले गए हजार, जिसे बोलेंगे कंट्रीब्यूशन दे दिया हमने कितना? हजार। यानी मैं अपने पी एंड एल में कितना दिखाऊंगा, मेरे को एक एम्प्लॉय एक्स को रखने का मेरे लिए खर्चा कितना पड़ रहा है, नौ उसके पॉकेट में गया एम्प्लॉय और दो गवर्नमेंट के पास गया, तो कितना हो गया? ग्यारह हजार। लेकिन अगर मैं एक मिस्टेक कर दूं, मैं अगर एम्प्लॉय को बात करूं कि कितना पेमेंट कर रहा हूं, एम्प्लॉय को पेमेंट कितना कर रहा हूं, तो मैंने बोला सर सैलरी जो पेमेंट जा रही है ना वो सिर्फ नौ हजार रुपए जा रही है एम्प्लॉय को सैलरी, तो इसको बोलते हैं नेट, क्योंकि नेट गया ना इसके पास, तो नेट में जाके तो नेट सैलरी। अगर मैं यहां पे नौ हजार रुपए दिखाता हूं तो मेरा पी एंड एल गलत है सर, आपको कितना दिखाना चाहिए? ग्यारह दिखाना चाहिए ना, क्योंकि एक हजार तो उसका जो हमने जमा करवाया, अल्टीमेटली जो मेरा कॉस्ट होगा वही होगा। यानी सर यहां पे वेजेस या सैलरी जो भी व्हाट एवर नेम हो, यहां पे दो हजार रुपए और ऐड हो जाना चाहिए। यही कहानी है। मैंने गलती से क्या कर दिया, एक कहानी सुनना पहले। यहां तक आपको employer contribution, employee contribution clear है, ईपीएफ क्लियर है, किसका क्या खर्चा पड़ेगा। मैंने नौ हजार रुपए का वेजेस दिया, मैंने यहां लिख दिया, और इंश्योरेंस था, इस इंश्योरेंस में मैंने दो हजार रुपए गलती से, मतलब छह हजार का इंश्योरेंस था, पहले मैंने इंश्योरेंस करवाया क्या, अकाउंटेंट ने देखो क्या करा, छह हजार रुपए का इंश्योरेंस था और बोला अरे यार वेजेस तो मैंने ऊपर नेट दिखा दिया है, इस इंश्योरेंस में ही जोड़ देते हैं ना, डेबिट ही तो जाना है, ये ट्रेडिंग बन चुका है तो अब कहां से छेड़खानी करूं, यहीं पे जोड़ देते हैं। क्या जोड़ देते हैं सर, वेजेस को जोड़ देते हैं, खत्म करो ना, क्या फर्क पड़ता है, नेट प्रॉफिट तो वही आएगा। मैंने यहाँ आठ हजार कर दिया, नेट प्रॉफिट पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन टेक्निकली क्या हो गया, गलत हो गया। अब इसको सुधारना है, कैसे सुधारेगा बताओ? गलती क्या है, गलती समझ में आई आपको कि ये वाला जो वेजेस का पीएफ का कंट्रीब्यूशन वाला था नेट करके ऊपर हमने कम लिखा है, और हमने उस चीज को यहां ना दिखा के मैंने कहां दिखा दिया, पी एंड एल में दिखा दिया। इसको कैसे सुधारा जाए? यहां से क्या कर दे, माइनस, और कहां उठा के लिख दे, हो जाएगा एडजस्टमेंट हमारा। ठीक हो सकता है, नहीं हो सकता सर? बिल्कुल ठीक हो जाएगा हमारा, ये ठीक हो जाएगा। पहले यहां तक समझो जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं, फिर अब एक बार आ जाते हैं उसी कम टू द पॉइंट, उसी एडजस्टमेंट पे, जो कि एडजस्टमेंट कह रहा था। क्या कह रहा था सर एडजस्टमेंट में देख लेते हैं, क्या कह रहा था एडजस्टमेंट में देख लेते हैं, अब आपको समझ में आएगा। चलाइए, कहता है कि sir national insurance balance include employee contribution. Employee contribution समझ में आ रहा है? ये मालिक वाला है या फिर नौकर वाला है? नौकर की सैलरी में से जो कटता है। एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन का डेढ़ सौ रुपए इंश्योरेंस में ऐड कर रखा है। भाई इंश्योरेंस तो पी एंड एल में है और एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन है डेढ़ सौ रुपए। Also wages are show net after the deduction employee contribution. और यहां वेजेस का जाना कहां था ये, यानी एक वर्कर था, उसको वेजेस देना था, उस वेजेस को मैंने नेट दिखा रखा है। नेट का मतलब मेरे वाले एग्जांपल में समझो दस की जगह कितना दिखा रखा है, नौ। तो यहाँ पे नेट दिखा रखा है तो गलत हो गया ना भाई, यहाँ पे तो वो भी एक हजार जोड़ करके और एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन भी दिखाना चाहिए। ये कहता है सर नेट दिखा रखा है और गलती से जो कंट्रीब्यूशन इससे काटा था ना वो मैंने कहां दिखा रखा है सर, इंश्योरेंस में। अब मुझे ठीक करना होगा इसको, तो मुझे यहां से क्या करना होगा, माइनस क्या एम्प्लॉय, मैं डबल ई लिख रहा हूं, एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन कितने रुपए सर, और यहां ऐड कर दूंगा प्लस एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन एक सौ पचास रुपए। कोई दिक्कत यहां तक देखिए, ये एडजस्टमेंट यही कहता है, एक बार पढ़ लीजिए। यहाँ पे एम्प्लॉय का मैंने एक एक्स्ट्रा पॉइंट भी यहाँ डिस्कस कर लिया सर, कौन सा, एम्प्लॉयर का। पेपर बड़ा ही टेक्निकल आ सकता है आपका, ऐसा मत सोचिएगा। तो इसलिए आपको जिस बच्चे को जो पता है ना कि भैया ऐसा होता है, क्योंकि स्कूल के अंदर क्या रहता है, फिक्स है, ये आठ का आएगा, ये छह का, यहाँ कुछ फिक्स नहीं है, यहाँ कुछ भी हो सकता है। हो सकता है कि final account के पंद्रह नंबर के एमसीक्यू दे दे वो, और हो सकता है final account में पंद्रह नंबर का पूरा क्वेश्चन हो जाए, तो कुछ भी फिक्स नहीं है। बच्चा पेपर वही अटेम्प्ट कर सकता है जिस बच्चे को डेप्थ में नॉलेज है, अदरवाइज नहीं कर पाएगा bcom का पेपर, कुछ भी हो सकता है। इनकम टैक्स का भी मैं बताऊं परसों का, मैं पिछले दस या बारह साल से अगर मैं देखूं, मैं पढ़ा रहा हूं तो हर बार क्वेश्चन नंबर टू सैलरी का आता था।
इस बार सैलरी का क्वेश्चन ही नहीं दिया इनकम टैक्स के अंदर। पंद्रह नंबर का आता था हर बार, वो फिक्स रहता, कहते जी पंद्रह का तो आएगा ही आएगा ये। इस बार वो क्वेश्चन ही नहीं दिया, उसके जगह पे दे दिया सैलरी का पूरा थ्योरी, ठीक है ना। यहाँ पे ऐसा भी आपके साथ सिचुएशन हो सकता है, इन एडजस्टमेंट को दे दे और बोले एक्सप्लेन करो क्या करोगे ट्रीटमेंट। मैं कह रहा हूँ ना एमसीक्यू दस पॉइंट दे दिए और बोले एक्सप्लेन करो इसका ट्रीटमेंट क्या होगा, और वो आपको लिखना पड़ सकता है। तो हर किसी के हिसाब से प्रिपेयर रहिए। लिखना का मतलब कि बोल देंगे सर ये एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन है, ये वेजेस के अंदर ऐड हो जाएगा और ये माइनस हो जाएगा हमारा इंश्योरेंस में, दैट्स इट. एक नंबर का एक क्वेश्चन, एक नंबर मिल जाएगा। तो पेपर आप प्रिपेयर, जब तक आप चीजों को सीखोगे नहीं ना, इसलिए मैं थोड़ा सा बता रहा हूं आपको ताकि आपको पता चल जाए। यहाँ एम्प्लॉय दे रखा है, एग्जामिनर ने ट्विस्ट करके वहां पे क्या दे दिया, एम्प्लॉयर तो पता हो भाई वहीं का पार्ट है ये। समझ रहे हो बात को आप? यहां तक कोई दिक्कत है बताइए आप? कोई दिक्कत नहीं यहां तक? चलिए ये वाला समझ में आ गया, दो एडजस्टमेंट। अब तीसरे एडजस्टमेंट पे आए, एक बार पढ़ लेते हैं क्या कह रहे हैं। कहता है owing on the nature of employment same employee house in the building of the business rented value पांच सौ रुपए पर एनम। दोबारा लाइन पढ़ते हैं। ओइंग मतलब खुद का, to the nature of employment मतलब जो एम्प्लॉयमेंट का नेचर मतलब मालिक और नौकर का रिलेशन से रिलेटेड है। सम एम्प्लॉय कुछ एम्प्लॉय, एम्प्लॉय आर हाउस्ड कुछ एम्प्लॉय घर में रह रहे हैं, in the building of the business, business के बिल्डिंग में रह रहे हैं, are the rented value of rupees five hundred. और वो रेंटेड वैल्यू कितना है सर? पांच सौ रुपए का। कहानी समझिएगा ये क्या है, ये क्या कहना चाह रहा है। बड़ी सिंपल सी बात कहना चाह रहा है, लेकिन वर्ड कुछ इतने भारी भारी यूज कर लिए इन्होंने। मान लीजिए ये घर है, घर नहीं बिल्डिंग, ऑफिस सर, ये फैक्ट्री है, और आपने देखा होगा फैक्ट्री के आसपास के काफी सारा एरिया होता है। अब इस फैक्ट्री के अंदर बड़े सारे एम्प्लॉय काम कर रहे हैं। अगर आप देखोगे इस फैक्ट्री के अंदर बड़े सारे एम्प्लॉय काम कर रहे हैं, और एम्प्लॉय इतने सारे काम कर रहे हैं इस फैक्ट्री के अंदर, कुछ एम्प्लॉय का घर कहां होगा? मतलब मान लेते हैं हमेशा फैक्ट्री होता है आउटर एरिया में। अगर मैं बात करूं गुड़गांव, तो कुछ एम्प्लॉय जो है वो जो गुड़गांव में, गुरुग्राम में रहते हैं, वो तो फटाफट फैक्ट्री पहुंच जाते हैं समय पे।
लेकिन जो एम्प्लॉय मान लेते हैं कि वो रहते हैं बिल्कुल अपोजिट रहते हैं, सपोज करो वो नोएडा रह रहा है या फिर सोनीपत पानीपत रह रहा है, अलग जगह पे रह रहा है, लेकिन वो एम्प्लॉय जो है इतना टैलेंटेड है कि वो फैक्ट्री के अंदर चाहिए ही चाहिए भाई किसी हाल में। या कुछ ऐसे वर्कर हैं, अगर मैं किसी वर्कर को बोलूं भाई तुम्हारी सैलरी है कितनी, मैं डेली के पांच सौ रुपए दूंगा, लेकिन तुम्हें जाना पड़ेगा हिसार, गुड़गांव जाना पड़ेगा काम करने के लिए, गुड़गांव से आगे बोल, मैं गुड़गांव की बात कर लेते हैं, गुरुग्राम जाना पड़ेगा, तो उसको कितने जाने आने का लग जाएगा? देखो मेट्रो से जाएगा तो पचास जाने का पचास, उसके बाद भी बस कुछ भी लेना पड़ेगा तो वहां भी पचास खर्चा, तो डेढ़ सौ तो लगी गए। मैंने पांच सौ दिहाड़ी दे, बचे कितने? साढ़े तीन सौ। उसके बाद काउंट करेगा यार दो घंटे जाने में, एक घंटे, दो, दो से ढाई घंटे जाने आने में, आठ घंटे काम कराएगा, दस घंटे के बाद साढ़े तीन सौ रुपए, मैं नहीं करूंगा जा, यही कैलकुलेशन जाएगा। मैं उस एम्प्लॉय को बोलूं चिंता मत कर, मैं तेरे लिए घर बना रहा हूं, एक बिल्डिंग बना रहा हूं, और तेरे ऑफिस के अंदर ही बिल्डिंग, मैंने मतलब फैक्ट्री के अंदर ही बिल्डिंग बना दिया, तुम रहो, तुम अपने परिवार के साथ रहो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब यहां पे आपको एक बिल्डिंग दे दिया गया रहने को, तो ये जो घर है वो कहां पे, फैक्ट्री के एरिया के अंदर ही है। अब एम्प्लॉय से पूछते हैं कि भाई एम्प्लॉय बता, अब ठीक है, अब तू काम कर लेगा? बोलेगा हाँ कर लेंगे हम तो काम। अब मैंने एम्प्लॉय को बोला एक बात बता, अगर तेरे को जैसे बाकी के एम्प्लॉय आते हैं एक दूसरे जगह से, जैसे बाकी के एम्प्लॉय एक दूसरे जगह से आते हैं, एक बात बता, अगर तू भी वहीं से आता तो घर वहां पे भी किराए पे लेता? जनरली देखा जाए तो तू दो हजार रुपए किराए पे तो लेता ही लेता ना घर। तू फैक्ट्री के अंदर रह रहा है, हम तुम्हारे लिए काम खर्चा कर रहे हैं, तो हम तुमसे प्रॉफिट थोड़ी कमाएंगे, बस तुमसे हम पता है कितना किराया लेने वाले हैं, पांच सौ रुपए। कितना किराया लेंगे? जिसे बोलते हैं नाम मात्र का, जिसे क्या बोलते हैं, नाम मात्र, जिसको बोला जाता है नोशनल, जिसको क्या बोला जाता है, नाम मात्र को क्या बोलते हैं, बहुत कम, बस नोशनली, तो नोशनल रेंट लिया जा रहा है इससे। अब जब बिजनेस अपना पी एंड एल तैयार करेगा, बिजनेस जब अपना पी एंड एल को, तो बिजनेस ये रेंट उससे लेगा या देगा बताओ? रेंट उससे लेगा तो बिजनेस के लिए क्या है, प्रॉफिट है। अब बिजनेस का जो मालिक है, बताओ, मान लेते हैं इसकी सैलरी है पांच हजार, तो इसको पहले पांच हजार रुपए दे, फिर बोले ला पांच सौ रुपए वापस, तो फिर ये दूसरे जेब से पांच सौ रुपए निकाल के दे, क्या ऐसा होगा? नहीं होना ऐसे। उसको कितना दे देगा? पैंतालीस सौ दे देगा, यानी उसको नेट वेजेस देगा। इसका मतलब अगर किसी को वेजेस नेट बोला जा रहा है तो उसमें सब कुछ कट गया है। अगर मैं इसे पैंतालीस सौ रुपए वेजेस दे देता हूं कि बोल चल ठीक है तेरे पैंतालीस सौ रुपए वेजेस है, तो बताओ इसकी सैलरी कितनी है? क्या पैंतालीस सौ या पांच हजार है? पांच हजार ही इसकी सैलरी है। समझ रहे हो बात को? और अगर मैंने नेट लिख रखा है तो इसका मतलब तुमने उसका सैलरी पहले से क्या दिखा रखा है, कम। अगर मैं अपना पी एंड एल बनाऊं और पी एंड एल के अंदर इसका वेजेस लिखूं पैंतालीस सौ रुपए, सर ये गलत है, पैंतालीस सौ तो है ही नहीं, कितना लिखना चाहिए? एक तो आपको यहाँ पाँच हज़ार लिखना चाहिए, दूसरा पीएनएल में आप पैसा कमा रहे हो, रेंटल इनकम दिखाओ यहाँ पे पाँच सौ रुपए, तब बात बनेगी यहाँ पे। दोनों कहानी होनी चाहिए। समझ में आ रही है बात आपको? तो इसको बोला जाता है नोशनल रेंट। तो अगर कोई फैक्ट्री के अंदर ही कोई हाउस एम्प्लॉय को देते हैं, उसका रेंटल वैल्यू है और वेजेस में से नेट हो गया है, तो हमें दोबारा उसके वेजेस को पीएनएल ट्रेडिंग के अंदर बढ़ा के दिखाना पड़ेगा और साथ के साथ जो रेंटल वैल्यू मिलेगा उसे पीएनएल के अंदर क्या दिखा देना पड़ेगा, क्रेडिट, क्योंकि ये क्या है, मेरी इनकम है, जो कि आपको ये वाला पॉइंट कहने की कोशिश कर रहा है। अब पढ़ लेते हैं एक बार पॉइंट को। सर क्या कहता है पॉइंट? कहता है owing the nature of employment some employee are house in the building of business. समझ में आ रहा है? कुछ एम्प्लॉय है house building in the business के अंदर ही घर है जो बनाया था। द रेंटेड वैल्यू ऑफ 500, बोलता है रेंटेड वैल्यू 500 है, इसका मतलब ठीक है भैया मेरा इनकम है रेंटेड, लेकिन जैसे यहाँ पे इसने बोला जो एम्प्लॉय है उसको, क्योंकि यहाँ कहीं क्वेश्चन में सैलरी है ही नहीं, पूरे पॉइंट में क्या नहीं है, तो यानी वेजेस की बात चल रहा है, और वेजेस यहाँ पे कह दिया उसने show net after the deduction above employee contribution. Net जैसे ही बोल दिया इसका मतलब सब कुछ नेट है, यहाँ पे आने वाला भी जो आगे होगा देने लेने का वो भी नेट कर दिया हमने उसका। तो इसका मतलब सर इसका जो वेजेस है ये 900 नहीं हुआ होगा, 150 तो एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन प्लस रेंट के भी पैसे इससे काट लिए होंगे, कितने रुपए, 500 रुपए, और ये रेंटल इनकम बाई साइड में आ जाएगा किस नाम से सर, रेंट हमारा 500, या फिर नोशनल रेंट लिख दो आप, जो कि टॉपिक का नाम है। तो ये जो टोटल वेजेस आएगा ना हमारा नौ पांच चौदह पंद्रह सौ पचास रुपए। समझ में आया? तीन एडजस्टमेंट हम डन कर चुके हैं, किसी को कोई दिक्कत है तो बताइए। तीन एडजस्टमेंट क्या कर चुके हैं हम, डन, ठीक है ना? कोई डाउट कोई दिक्कत है तो बताइए। आगे देखें, चलिए सर एडजस्टमेंट नंबर चार कहता है सेल्स आर सो, जो सेल्स शोन करता है ट्रायल बैलेंस के अंदर ओल्ड फर्नीचर 30 सितंबर 2020 200 रुपए took the book value furniture 300 रुपए connected with the rate of depreciation on the assets all along with 20%। यानी बड़ी सारी बातें इसने कर दी सेल से रिलेटेड। समझते हैं सर ये सेल से रिलेटेड क्या ऐसा समस्या समझाने वाला है, यहीं पे बात कर रहे थे, बड़ी छोटी सी बात है। कहता है भाई जो तुम्हारे ट्रायल बैलेंस में सेल्स है ना, और सेल्स कितने का है, 7 लाख। कहता है sales show in the trial balance include sale of old furniture 30 सितंबर 2020, यानी 30 सितंबर को एक पुराना फर्नीचर बेचा गया था, उससे जो पैसा आया वो इसके अंदर जुड़ा हुआ है। तो भैया सेल्स तो यहाँ गुड्स का होना चाहिए, फर्नीचर बेचा वो सेल्स यहाँ पे नहीं होना चाहिए।
वो तो अलग बातें हैं। तो इसका मतलब सर वो गड़बड़ कर दिया। रियलाइजिंग द एसेट्स, कहता है कि कितने का है वो सर, दो सौ रुपए इसके अंदर इंक्लूडेड है। कहता है sales show the trial balance include old furniture जो तीस सितंबर को बेचा था, रियलाइजिंग मतलब कितने का बेचा था सर, दो सौ रुपए का इसको हमने सोल्ड किया था, जुड़ा हुआ है। तो सर सात लाख चालीस हजार में से दो सौ घटा देंगे, हमारा सेल्स क्या हो जाएगा, परफेक्ट हो जाएगा। आगे कहता है the book value of the furniture तीन सौ रुपए at the commencement the rate of depreciation. बोलता है कि ये जो दो सौ रुपए का बेचा ना, ये असलियत में था तीन सौ का, बुक वैल्यू का मतलब इतने रुपए का था, यानी तीन सौ का सामान आपने कितने का बेच दिया सर, दो सौ रुपए का बेच दिया। सेल्स में तो आपको कितना इंक्लूडेड है, दो सौ रुपए इंक्लूड है सेल्स में तो। तो सर ये सेल्स में से माइन आपका नहीं जाना चाहिए था, अल्टीमेटली ये किसमें से, एसेट्स में से तो माइनस होना चाहिए था। यानी जो आपका सर यहाँ पे क्या था, ये फर्नीचर था ना, तो फर्नीचर यहाँ पे आपने गलत दिखा दिया, यहाँ पे नहीं होना चाहिए था। आपको क्या करना चाहिए था सर, ये फर्नीचर जो है हमारा कितने रुपए का था सर, आठ हजार का, आठ हजार में से माइनस हो जाना चाहिए फर्नीचर सोल्ड, समझो बात, आठ हजार क्या हो जाना चाहिए, माइनस होना चाहिए। इसका मतलब सर मेरा सेल्स ना गलत है, मैं सेल्स को ठीक करूँगा, सेल्स में दो सौ रुपए जुड़ा हुआ है उसको तो पहले हटाऊँगा। उससे पहले मुद्दे की बात सर, तीन सौ वाला सामान आपने दो सौ में बेच दिया तो नुकसान भी हुआ होगा, लेकिन बेचा है आपने साल के बीच में तो डेप भी लगा होगा। यानी कहने का मतलब है सर, कहने का मतलब है कि आपका ये पूरा साल है सर, इस डेट पे आपके पास फर्नीचर आठ हजार का है, ओके, और आपने बीच में साल के बीच में जिसकी कीमत तीन सौ रुपए था उसको बेचने जा रहे हो, तो सर इसकी कीमत तीन सौ बचा ही नहीं ना, यहाँ से यहाँ तक छह महीने इस्तेमाल कर लिया तो डेप्रीसिएशन तो लग ही गया। तो तीन सौ वाले सामान पे अगर बीस परसेंट का डेप्रीसिएशन कॉल करते हो और वो भी छह महीने का सर, तो कितना आता है इसका, साठ यानी तीस रुपए, तीस रुपए बनते हैं। इसका मतलब सर इस डेट पे जिस दिन बेचने गए ना, इसका रियल वैल्यू जो बना था ना वो बना था दो सौ, और उसको आपने बेच दिया तो नुकसान हो गया कितने का, समझ रहे हो? तो यानी सर ये नुकसान पी एंड एल में जाना चाहिए, कितने रुपए, सत्तर रुपए। पी एंड एल के अंदर कितना नुकसान जाएगा, सत्तर। पी एंड एल में डेप भी जाना चाहिए, कितने रुपए, यानी तीस रुपए पी एंड एल में डेप्रीसिएशन जाएगा और सत्तर रुपए पी एंड एल में नुकसान जाएगा। मेरा फर्नीचर भी माइनस हो जाना चाहिए, कितने से, तीन सौ। फर्नीचर तो मेरा पूरा बुक वैल्यू निकलेगा ना, तो कितना माइनस हो जाना चाहिए? तो इसका ट्रीटमेंट ये रहेगा तीन सौ से क्या माइनस? फर्नीचर माइनस। अब पी एंड एल के डेबिट में कितना चला गया? सौ रुपए। आप एक बार अकाउंटिंग ट्रीटमेंट भी समझना सर, क्या कहने का मतलब होता है सर, सीधी सी बात है, जिसने भी बनाया उसने एक ही बात बोला, अकाउंट खत्म। ये बात लिखा debit is equal to credit, खत्म अकाउंट। अब पूरा इसी प्रोसेस में जाना है, तो आप पी एंड एल के डेबिट में कितना दिखा रहे हो? डेबिट हो गया। फर्नीचर में से कितना माइनस कर रहे हो, यानी ये क्या हो गया, यानी क्रेडिट तीन सौ हो गया, डेबिट कितना हो गया? सौ हो गया। यानी डेबिट और दो सौ करना है। सेल्स में से अगर हम माइनस कर दे दो सौ रुपए तो ये भी क्या हो गया, सेल्स क्रेडिट आइटम है, क्रेडिट आइटम को माइनस करेंगे तो क्या बनेगा, डेबिट हो गया। तो डेबिट में तीन सौ पूरे हो गए, तो ये एडजस्टमेंट यानी ठीक हो जाएगा फिर हमारा। तो इसका मतलब सर इस एडजस्टमेंट में करना क्या होगा, करना ये होगा, मैंने पीछे कैलकुलेशन बता दिया है। सबसे पहले तो आपको सेल्स माइनस करना पड़ेगा सर, सेल्स माइनस करना पड़ेगा किसके नाम से, ओल्ड फर्नीचर। कितने रुपए का सेल्स आपका, दो सौ रुपए का, हटा दो। इधर आपको लॉस बुक करना पड़ेगा, लॉस ऑन सेल कितने, सत्तर, और डेप्रीशिएशन तीस रुपए, और बाकी वाले फर्नीचर पे मैं यहीं पे जोड़ के दिखा दूंगा, क्योंकि अभी हमारा पूरा फर्नीचर सोल आउट नहीं हुआ। यहां से सिर्फ कितने निकले हैं, तीन सौ, अभी भी मेरे पास सतहत्तर सौ रुपए का है, जिसके ऊपर हमारा जो डेप्रीशिएशन लगना चाहिए वो कितना लगना चाहिए सर, पूरे साल का लगना चाहिए ना, तो इस पे पूरे, क्योंकि ये तो थोड़ी ना बेचा है, तो इसमें माइनस जब डेप करेंगे सतहत्तर सौ पे बीस परसेंट तो कितना आता है सर, सेवेंटी सेवन हंड्रेड पे बीस परसेंट सर ये आता है पंद्रह सौ चालीस, इसमें से माइनस करेंगे पंद्रह सौ चालीस, that is fifteen forty rupees आपका कहां आ जाएगा यहां पंद्रह सौ चालीस। अब पंद्रह सौ चालीस में अगर हम तीस प्लस कर दें तो पंद्रह सौ सत्तर का टोटल डेप आ गया सर, पंद्रह सौ सत्तर का टोटल डेप आ गया। सवाल मुश्किल नहीं है, लैंग्वेज थोड़ा सा मुश्किल दे रखा है बस। यहां भी मैंने माइनस कर दिया, यही बताया था पहले, ये देख लो एक बार तसल्ली से एडजस्टमेंट क्या क्या हुआ है। यानी सर हमें सारी चीजें सोचनी होती है, लॉस भी हुआ होगा बेचने के बाद, यहां से भी हटेगा, वो सारी चीजों को लेके चलना होगा। उसको लेके चलने के बाद दिमाग में एक कैलकुलेशन लेके चलना है, सर ये डेबिट हो रहा है, ये क्रेडिट हो रहा है, दोनों साइड अगर सेटलमेंट डेबिट क्रेडिट बराबर बराबर कर दिया तो हम सही चल रहे हैं। कहीं आप एक, एक वन साइडेड सोच लो कि हम सेल्स में से माइनस कर देते हैं दो सौ और नुकसान, और ये सोच लिया आपने फर्नीचर में से माइनस नहीं किया तो गलत ही आएगा आपका, कभी भी बैलेंस शीट मैच ही नहीं होगा फिर। यहां तक क्लियर है? यानी हमने ये भी एडजस्टमेंट डन कर लिया। कहता है डेप्री मैनेजर वाला भी देखेंगे, कहता है डेप्रीशिएशन फाइव परसेंट ऑन बिल्डिंग पे पांच परसेंट का सर डेप्रीशिएशन है तो बिल्डिंग के ऊपर माइनस कर देते हैं डेप्रीशिएशन। सर पांच परसेंट का तो पांच परसेंट बोले तो कितना बनता है, तीस हजार पे पंद्रह सौ रुपए। और इस डेप्रीशिएशन को यहां दिखा देते हैं, यहां पे जगह बच रहा है अब हमारे पास।
तो यहाँ पे दिखा देता हूँ डेप्रिसिएशन को, टू डेप्रिसिएशन, जहाँ जहाँ जगह मिलेगा मैं दिखाता जाऊँगा, ठीक है ना। अब एक एडजस्टमेंट बच गया, क्या पढ़ें इस एडजस्टमेंट को। कहता है the manager get commission ten by one by ten, one by ten का मतलब भी दस परसेंट होता है, क्योंकि दस परसेंट को सॉल्व करोगे तो वन बाई टेन बनेगा। One by ten net profit after charging his commission. अब आफ्टर चार्जिंग का मतलब कर, कहने का मतलब है पहले हमें नेट प्रॉफिट निकालना होगा, और नेट प्रॉफिट यहीं नहीं लिख लेना, कहीं हम बाहर अलग से लिखेंगे, उसके ऊपर दस परसेंट है तो दस बटे एक सौ दस करके आएगा, फिर हम यहाँ मैनेजर का कमीशन दिखाएँगे और फिर पी एंड एल में जाएगा, फिर फाइनल हमारा नेट प्रॉफिट निकलने वाला है। यहाँ पे बात समझ में आ गई आपको यहाँ पे क्या करना है। चलिए सर, इसलिए इसका मतलब सर एक बात तो इससे प्रूफ हो जाता है कि जब भी मैनेजर कमीशन वाला पॉइंट आएगा ना तो वो हम सबसे पहले कर ही नहीं सकते, वो सबसे कब होगा एडजस्टमेंट अप्लाई, सबसे एंड में, क्योंकि जब तक हमारे पास वो आएगा नहीं तब तक हम कर नहीं सकते, बड़ी सीधी सी बात है। चलिए तो हम पहले जीपी निकाल लें, ऑलमोस्ट सारा एडजस्टमेंट डन हो चुका है। अब जीपी निकाल के फटाफट से कैलकुलेशन स्टार्ट कर देते हैं। सर कैलकुलेशन के लिए व्हाइट में यूज कर लेता हूं। सर सात लाख चालीस हजार माइनस में दो सौ, that is seven ninety eight thirty nine, thirty nine eight hundred, six double nine two hundred, seven thirty nine, seven thirty nine minus में six double nine two hundred, पंद्रह सौ पचास, चार सौ। सर अड़तीस चेक करिए, अड़तीस छह सौ पचास आपकी किताब में आंसर होगा, सही है, बाय जीपी चेक कर लिया, four double zero five zero. अब इसमें से माइनस करते हैं, साढ़े तीन सौ में से माइनस होगा तो डेढ़ सौ, और ये भी माइनस होगा तो कितने बचेंगे, ढाई सौ, बत्तीस सौ आ रहा है,
Three two one double zero.
पैंतीस हजार तीन सौ दस आ रहे हैं। तो अब पैंतीस तीन सौ दस पे दस बटे एक सौ दस करते हैं। कमीशन देखो बत्तीस सौ दस आ रहा है, कमीशन आ गया बत्तीस सौ, कैसे निकाला है इसको मैंने सॉल्व किया। अब इसके बाद फाइनली क्या आएगा, और इस कमीशन को यहाँ भी तो दिखाना है, है ना। अब फाइनली आएगा नेट प्रॉफिट। तो नेट प्रॉफिट निकालने का दो तरीके, या तो फिर दोबारा से आप कैलकुलेशन कर लो, या पैंतीस तीन सौ दस में से सिर्फ बत्तीस सौ दस घटा दो। पैंतीस तीन सौ दस में से बत्तीस एक सौ, ठीक है, ये नेट प्रॉफिट यहाँ ऐड हो जाएगा। कुछ बच्चे बत्तीस एक सौ बता रहे थे, देख के बता रहे थे वो। बैलेंस शीट का टोटल वन जीरो, बैलेंस शीट का टोटल चेक कर लें आप।
एक लाख तीन हजार आठ सौ।
चलिए सर, इस सवाल को हमने भले ही थोड़ा टाइम लिया हो, लेकिन इस सवाल में कुछ एडजस्टमेंट भी कवर किए हैं।